हेलो वीवर्स वन्स अगें वेलकम बैक ट्री और चैनल क्रिटा छेत्रे होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे फीट होंगे फाइन होंगे और अपने स्टेडी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे तो दोस्तों जैसा कि आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे उस टॉपिक क सब के बारे में अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज प्लीलिस्ट में जाके देखिए आपको वहाँ पे आपको सारे वीडियो एप डेवल होंगे आपको वहाँ पे जाके देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग यूपिक के एल्टी के सिलेबस के एकॉर्डिंग चल लाए ह तो जिसमें आज हम लोग अपन पेरा ओलम्पिक गेम्स के बारे में पढ़ेंगे हमारे पेरा ओलम्पिक गेम्स में कौन पार्टिसिपेट करता है और कब हुए है इसके फाउंडर कोन है मोटो कोन है सिम्बल क्या है इसके फ्लैक के बारे में डिस्कुसन करेंगे और इसके headquarters के बारे हम discussion करेंगे तो चले start करते हैं हम लोग आज कर जो हमारा topic है Paralampic Games तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हमारे जो यह Paralampic Games हैं इसमें कौन participate करता है जैसा कि आपको स्क्रीम में दीख रहा है जो हमारी Paralampic Games है इसमें वे ही लोग participate करते हैं बहाग लेते हैं जो साइड रूप से विकलांग होते हैं जिनको देखने से संबंदित प्रॉब्लम होती है यानि विज्वल प्रॉब्लम होती है और सुनने में प्रॉब्लम होती है बाधिक अच्छमता होती है इसमें मानसिक रूप से क्या होते हैं तो ऐसे लोग क्या होते हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और बात करते हैं कि हमारा जो पैरालंपिक का जो हैटकौर्टर है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं पैरालंपिक का जो कमिटी होती जो और्गनाइज करती है जिसको हम लोग IPC यानि इंटरनेशनल पैरालंपिक कम नाम दिया गया है, इस इंपोर्टन थी थोड़ से इसके हिस्ट्री के बारे, किस ने इसको स्टार्ट किया है, और ये मैंड विले नाम क्यों पड़ा है, कमिटी के गठन कहा कि से गया हुआ है, तो इस खेल को जो सुरू करने का श्रे है, है वो हमाई लिड्विक गटमेंच को चांता है कि जर्मणी के नियूरो सरजन में गई видим को सकते हैं मारे पैरे अल्मिक के फादर के सकते हैं थास्टे में करें कि में रहता है उसमें जो स्टैनिक थे उनको उनके लिए क्या रियाबिलेशन के लिए क्या हुआ था यह गेम्स को स्टार्ट किया था उन्होंने इस केम में मतलब वीलचेयर क्या था वीलचेयर खेल को पहली प्रतियुकता के रूप में आजन किया था और कहते हैं कि यह जो हमारे कौन तो डाक्टर लुडवीक गटमैन ने क्या है हमारे क्या थे थे उस्पे और तो इसका कई आज किया था एक कहते हैं इस्पताल था इस्पिताल के हमारे क्यायर है गट मैन है लुडवीक गट मैन यह हमारे क्या थैं नीडो सर्जेंट है तो उनुने वहां पे खेख्या एक ऐस्पिताल खुला लिसका राम क्या था हमारा क्या था इस्टॉक मैंड विले स्पिताल जिसमें उन्होंने स्पाइणल इंजरी center खुला था और समय समय के साथ को क्या करते थे जो वहां के इस्पोर्स行विटी है रिक्रेशन न है यह सारी काँ बोलते कॉंपीशन सारह गेम्स और और सब्सक्राल यह गेम्स कर ते थे और इसруго जुलाई 1948 को लंदन में लंदन 1948 में जब लंदन में ओलंपिक हो रहे थे उद्गाटन समारो के दिन हमारे डॉक्टर गटमैन ने क्या किया था वहां पर वीलचियर एथलेटों के लिए पहल पृतियुकताका योजन किया था इनुन ने क्या किया था कि जब हमारा लंदन में धने गेम्स हो रहे थे लग्याटन में अपने जो ये तो वहां के जो है यह त्व मतलब जो विकलांग थे साली रूप से वांजी रूप से तो उनको वहां उतारा था है जिनोंने वीलचेर के दौरा पाइसीपेटin किया थाколь см GRA CW मैंडी विले नाम दिया था ऐ है तुपक मैंडी विले नाम जिएay था, चुछ रही है चोछ नम बन सकते है कि पेहले डाणियस में केरा पिछ स्पश्ता काहले यह हा है कि से स्थिम्मंग तेकर यह कुछ से इस मेद मेरन सामि नतना Dienstag सबसे पहले तीरंदाजी प्रतियूकता थीडियों मैं भाग लिया थे याद रखे हैं कि तीरंदाजी प्रतियूकता सब करें जूब से पहले हुई थी विल्ट चयर से के था 1828 में जब हमाद लंदन में ओलंपिक हो थे यह हुआ कि Dutch के जो पूर वसयनिक थे खं़ के तो उन्होंने क्या हुआ यह जो हमारा प misconceptions धाय सामौइल हुआ और उन्होंने इसे थापने क्या लेबल में इसके स्थाफने के उन्टरास्ट क्या हुआ करते हन बात करते हैं इतने 23 देशों के 400 अथलेटों रहे था भाग दिया था तब से हर 4 साल में जो होते हैं यह हमारे गेम होते हैं तो यह दर कि कोश्चन नहीं को चकता है कि हमारे जो इस्टॉक में एंड विले जो नाम था गेम का उसका जो प्राइलम्पिक नाम एक पड़ा तो यह हमारा कपड नहीं उन fraction 60 में प्राइलम्पिक नाम पड़ा तो नाम पड़ा। खाहां पड़ा। रोम में पड़ा।भ नाम और प्राइलम्पिक समावपन समारो भी सामिल होता है या नि जो हमारे जैसे ओलम्पिक में वोता है दुखाटन समारो ओपनिंग शेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी इसमें भी होता है और 1988 में कि इंग्रीज में कालनि खेलो कु इनशसो बावदु में 92 में फ्रांस के अलबर्ट विले ने खिया शेचित कालन खेले के बाद में खेलों ने भी खेलों में भी ङाकिया आई-पीक ती जहानी इंटरनीशनल हमारे पर अलम्पिक कमिटी और आयोसी जो इंटरनेशनल ओलंपि कमिटी के बीच में क्या हुआ एक मीटिंग विक समझोता हुआ तो इस समझोता हुआ यह कारण क्या हुआ ओलम्पिक को जो है समान सहरों और स्थानों में भाग लेने के लिए मतलब सब भाग लेने के लिए इजाज़त मिल गई तो किस ने कि इति आई पीसी और आई उसी ने 22 सितम पर 1989 को आई पीसी अंतरास्टी प्यालम्पिक समित की स्थापना जर्मनी के डल कहां पर भी थी डेल डॉर्फ में एक अंतरास्टी गैर लापकारी संगठन के रूप में आई पीसी की स्थापना की गई थी तो इसकी थोड़ी से हिस्ट्री है अब बद करते है हमारा पेरालंपिक जेंगा सर्वाथ कन रेंडर क्रचान के और शेरी इंगने से भी at aி zerby देवट ज्यूंट वर्द इस व चल OH तो इसका जो अंगर भी उच आःब यांज में दो ठोड़ी जो एगा इसमें अनुच यहां बम की द्मार्ट को जो तो फोड़ें ग्रिभा एग मील姥 है वार हारा कलर वो ठीक है क्यों कि हमार जो देशों के जो फ्लेग जन्ने है उसमें जनरली ये कलर आते हैं कि के इसाइड कि आ गया है हमारे निर्यो सरजंट है इस गेम को इस्टार्ट किया है इनहीं कुष्थ जाता है क का आगे बात करते है हमारा जो यह पष्ट्राजाइं ग्राइम्पिक घह में भारत ने इसेपट के और भारत के बारत में daha नीच्टियव इस्राइल के तेल एवियू पेरालिम्पिक में अपनी पहली उपस्तिती दर्च की थी और कहते हैं कि भारती प्रत्री दी मंडल में जो है मारे दस एथलेटों को भीजा था जिसमें आठ गुरूस और दो महिला आये सामिल थी हलाकि भारत में कहते हैं कि इस आयोजन में खाली आयोजन में जो भाग लेने वाले देश थे वो 42 देश थे और 42 देशों के सूची में यह हमारे भारत का स्थान था कोई भी कार्ड नहीं बणा पाया नहीं किया है कोशन यह भी है सकता है हमारे इंडिया ने पेरलंपिंग में तक पर्टिसिपेट नहीं किया है डेट देदेंगे। रखेशन करना होगा तो 1906 तक वी तक अचने पर्टिसिपेट नहीं किया और सूधर जि scholuir 1984 में भागे लेए तो वहां के गेम था वह 0, 6.6 तक है लेंड में हुआ था जहां पर यह सारी एक्टिविटी रखी गए थी बीवारी जिनको बहुत सारी थी जैसे मांसिक रूप से बीमार थे और से रबल रूप से तो दो जगह पर रखा गया था तो भारत के कहते हैं प्रतिविधी मंडर में अभी तक जो सरवाधिक चार पतक हा अब दिलाई है तो बीदी ने क्या क्या था पूर्सों की जो सौटपट में रजट पदक और फिर इन्होंने डिसकस और जैवलीन थ्रो में कांस पदक अपने नाम किया और इसी में भीम राख केसकर का भी नाम आता जिनोंने जैवलीन में रजट पदक पर क्या किया था बात करते है 1988 से 2000 तक में पदक का क्या हुआ था बिल्कुल सूखा पड़ा था कोई पदक नहीं मिला तो 1984 में क्या हुआ कि अपने सरवादिक पदक जीतने के बाद पै-आलम्पिक में भारत का भाग कि क्या हुआ पलटी क्या धूखा दे गया उसने 1984 में तो अच्छे पदक जो चूखा था जो पदक नहीं मिले थे तो वो खतम हो गया और भारत ने यहां पर एक स्वर्ण और एक रज़त पदक जीता और इसी के साथ उसने अपना 53 तिरपनवा इस्थान वहां पर बनाया सूची जो लिस्थी वहां पर तिरपनवा इस्थान बनाया अब आत करते है हमारा यह 2004 में देवेन जाज़डिया थे जिन्होंने जैवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता और जबकि रजिंदा सिंग ने हमारे 56 किलोग्राम भारवर्ग में पावर लिफ्टिंग में ने कांस पदक जीता और चार साल बाद इन्होंने बीजिंग में भी भारत का हाथ खाली रहा मतलब चार साल बाद उन्होंने क्याब 2004 में देवेन जाज़डिया में जैवलिन थ्रो में पदक जीता और जिंदा सिंग ने 56 किलोग्राम भारवर्ग में जीता और पावर लिफ्टिंग में पांस पदक जीता उसके बाद क्या हो चार साल बाद बाद बीजिंग लिफ 24 तर अफ 14 इस सब का मतलब क्या है तो कहते हैं कि आ ole के लिफ्टिक छाए। इस प्रतिक वर्ग के लिए क्या होता है इक कोड डिसाइड होता जिसमें कैंने क्या करते है एक उच्छ और दो बंगर होते हैं जिसमें किया था 2012 बशुन बीच में इसने एक ही की अई हांसिल की था 2016 भारत बाड करारू гор में सो 2012 में चार पद्दख्ट के वह थोगारत डाउरसाश फ्राह।ombsk चाहरपदाशा की रहले हीました और जैवलिन थ्रों में एक एक स्वर्ण पदक जीता और जबकि जो हमारी दीपा माली खेन उने सौर्ट पुट में रजद पदक जीता तो इसी के साथ कहते है कि हमारे वरून सिंग घाटी ने उची कूदम की स्टेडी में ने कांस पदक जीता अमबत करते हैं अपने टोक्य बारे में तो भारत ने प्रोक्यों जो हमारे 2020 में हुए हैं तो वहां पर पहले ही क्या हुआ था पहले सही तीरंदाजी अथ्लेटिक्स और निसाने बाजी की 14 इमेंट थे तो उसमें वह 20 वे स्थान पर अपनी जगह पकी कर रखी थी और विसे इस चुरुप से कहते हर्व इंदर सिंग और विवेक चिकारा जो थे प्राइलम्पिक गेम को क्वालिफाइ करने वाले देश के पहले पूरुस तीरंदाज बने थे और 2016 में स्टोर्ड पदक विजेता मरियपन थंगा वेलू ने क्या किया था टोक्यों के लिए नेत्त करने वाले दल का क्या थे हिस्त बने हुए थे और ब्हरतम जितनी अच्छी पामयाबी अभीरियो में मिली है आगे भी आसा करते हैं कि हम आगे हुए हुम बात करते हैं हमारा पारा आलम्पिक का फ्लैग है याद रहें say पेला तो 1984 के बाद प्राइलम्पिक खेलों में फेराए गया था तब से ये गेम क्या हुए जब ये गेम हमारे विकलांगों के लिए अंतरास्टी खेल न्यू यार के में हुआ था तो वहां पी क्या हुआ था ये फ्लैग फेराए गया था बात कर गाईस तो हमारा 2012 में लंदन में प्राइलम्पिक खेलों के दौरान क्या हुआ था कि हमारे 164 देशों के 4,000 सॉरी 164 देशों के बैयालिश सो से अधिक जो अधिक जो अथलीट थे उन्होंने क्या था 20 खेलों में भाग लिया था और कहते कि जो ये ओलंपिक मतलब जो गेम है ये जो प्राइलम्पिक जो ये समार और विंटर धाते हैं और हर चार साल में बना जरता है तो इसमें इसमें इंपॉर्टंट था आपके लिए और इसमें इंपॉर्टंट और ज्यदा नहीं बनता और उनी सो चेटर में पहला विंटर ओलम्पिक गेम हमारा हुआ था और जो हमारे से पहरा ओलम्पिक गेम से संचालन्ज हो करती है वो हमारी अंतराश्टी पहला ऑलम्पिक समhita यानि आई पीसी करती है और गाईज रूम में पहली बार जो था हमारे 18 variant के 209 इत्रिट्रो ने पर पहली बार ओलम्पिक को इसी सहर में आउजित किया गया था और अगर बात पर और इंपॉर्टन किया है तो इसमें 1988 में कहते हैं साउथ कोरिया ने पारलम्पिक गेम को अलग से अगनाइश किया था और 1960 में रोम में जैसे की बताए कि आप उचार सौ प्लेयर को लेकर से पहले 1948 में तो स्टार्ट हुआ था तो वो स्टॉक मेंडविले नाम दिया गया था तो जो प्रत्यक पर सायजित होता था पर 1960 में रोम में क्या हुआ था और अगर बात करें मोटो की तो आज असाब को बता है स्ट्रेटिन मोशन इसका मोटो है सिंबल के है थ्री एजित आर्ट होता है आइ मुवज होता है और जिसमें रेड बलू ग्रीन और होते हैं यहां अरे क्लाल है यह सब ही सबिदु के आँन था थिजह फ्लैंग में आते थी तो इसलिए इसका यह थी इनको रखें गया हैं तो इसे के साथ ऑथ पीं जो हमारे उक्ध होते हैं कह आख झा पढ़ाई करने बैठ है तो सोचे कि हम लोग क्या है आखरी बार पढ़ रहे हैं कल मेरा exam है तो फिसकीर होगा ज़िआ में उखरी करें है तो अलग लेफल कीले करने के लिए हम्मत देगी और आसानी होगी हमें तो इसलिए आप विकेंसी का इंतजार मत करिए बिल्कुल भी कब आएगी कब नी आप अपना काम करते रहे कछवी की तरह धीरी धीरे चलते रहे धीरे धीरे चलने वाले ही सफलता आप राप्त करते हैं और objective approach का सहारा मत लीजिए आप ब्ली knowledge लीजिए डीपली knowledge लेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग मना के पढ़ाई को करिए तो अच्छा लगेगा आपको तो इसी के साथ ही हमारा जो टॉपिक होता है और हमारा जो एल्टी का फर्स्ट यूनिट हस में दो टॉपिक और बचे हमारा biological factor और इंस्ट्यूशन के उसके बार हम लोग नेक्स सेकेंड उनिट में जो कि हमारा साइकलोजी है तो चले इस फिर यह वीडियो है पर कम्प्लीट करते तब तक के लिए आप सभी को नमश्कार आपका देन सुभू